हमारी आने वाली पेडिया कमजोर पैदाना हो इसलिए भी हमें गाउं गाउं किसानों को समझाना होगा कि यूरिया का उपयोग कम करें यूरिया के कारण भहुत बड़े संकट आ रहे हैं यूरिया से हमारी मिट्टी, हमारे जल उस पर बहुत विपरित असर होता है और इसलिए प्रद्वी जी आप जैसे प्रधान गाउं वालों को समझाए कि भई आप गाउं में पहले अगर दस थेली आता था यूरिया तो पांच थेली आएगा पहले सो थेली आता था तो पचास थेली आता था तो पचास थेली आता हम आधा कर देंगे आप देखिए पैसा भी बचेगा और ये हमारी धरती माता भी बचेगी तो मैं चाहूँगा कि जब पंजाब के किसानों से बात हो रही है और पल्वी जैसे प्रधान से बात हो रही है तो मुझे पक्का विश्वास हैं कि आप एक काम करोगी और मेरी तरफ से आपको बहुत बदाई बहुत शुब काम नहीं आईए हम माराश्च चलते हैं भूले भाले किसान अधिक उत्पादन के लालच में फस कर रासायने खादवा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगी बैलों की जगा ट्रैक्टर से जुताई होने लगी शुरुवात में कम रासायने खादों के प्रियोग से अधिक उत्पादन हुआ धीरे धीरे रासायने ख उनमें रोग वा कीट लगने लगे। उर्वरा शक्ति क्षेन होने से भूमी बंजर होने लगी। रसाइनिक खाद वा कीट नाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गए तथा जल्वाईयू भी प्रदुशित हो गई। जिसके कारण मानव पशुपक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव बढ़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है। मानव स्वास्थे पर रसाइनिक खादों के पढ़ने वाले प्रभाव को आप ऐसी समझें। जब किसान फसल में रसाइनिक खाद डालता है तो रसाइनिक खाद में उपस्थित विशाक्त रसाइन जल में घुल कर सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचुए वा सूक्ष्म जिवानूं को मार देता है। ये बात सभे किसान अच्छी तरह से जानते हैं कि केचुए वा अन्य सूक्ष्म जिवानूं भूमी की उर्वरा शक्ती को बढ़ाने के लिए अती आवश्यक होते हैं। विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की उर्वराशक्ती नर्ष्ट हो जाती है, तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है। रसायने खादों के विशाक्त रसायन पानी के माध्यम से अन्य खनीजों के साथ फसल के अंदर पहुँच कर फसलों को विशाक्त बना देते हैं। बाद में जब खादान के रूप में मनुष्य या अन्य पशूइने खाते हैं तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं तथा मनुष्य के अंदर तरहां तरहां के रोग उत्पन करते हैं जब हम जविख खाद का प्रियोग भूमी पर करते हैं तो जविख खाद पानी में मिलकर पानी को प्रदूशित नहीं करती जविख खाद भूमी के अंदर उपस्थित उर्वरा शक्ती को बढ़ाने वाले जिवानू तथा केचुओं की संख्या को तीवरता से बढ़ाती है जिससे भूमी की उर्वरा शक्ती बढ़ती है तता भूमी चिद्र युक्त एवं भुर भुरी हो जाती है जिससे वाइयू और परकाश भूमी के अंदर गेहराई तक प्रवेश करते हैं जिसके कारण भूमी में तापमान एवं आदरता का संतूलन बना रहता है और फसले म मजबूत होती हैं जैवे खाद में विद्धमान तत्व